नमस्कार साथियों, सबसे पहले बहत्तरवें गणतंत्र दिवस की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएँ। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि आज का परमिशन हम लोगों को नहीं मिला है, क्योंकि आज किसी को भी परमिशन धरना या आंदोलन प्रदर्शन करने के लिए नहीं मिलता है, तो इसलिए हम लोग का जो भी निर्णायक वर्क होगा वो होगा सत्ताईस जनवरी यानी कल। साथियों, कल का दिन वो दिन है जो हमारे जीवन के लिए निर्णायक होने वाला है, और निर्णायक इस हद तक होगा कि क्या पता कल हम लोगों का जो काम है वो हो भी जाए। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि हमें संख्या बल की बहुत आवश्यकता है। जैसा कि 18 तारीख का संख्या बल था, 19 को संख्या बल था, 20 को संख्या बल था, वो अपने आप में एक निर्णायक संख्या बल था, ताकि नेता प्रतिपक्ष को भी मजबूर कर दिया कि इको पार्क से 5 किलोमीटर पैदल गर्दनी बाग वो हमारे साथ चलने को मजबूर हो गए। वो हमारे संख्या बल की एकता और संख्या बल की ताकत थी, और वो संख्या बल पर ही आप कुछ कर सकते हैं। आपको अगर कोई पूछने के लिए भी आता है तो आप संख्या बल के आधार पर ही कुछ कर सकते हैं, बिना संख्या बल के आपको कोई नहीं पूछ सकता है। तो <clears throat> बीस के बाद जैसे कि लगातार हम लोगों का धरना प्रदर्शन पटना के गर्दनी बाग में चालू रहा और हम लोग पटना के गर्दनी बाग में बैठे हैं, लेकिन धीरे धीरे संख्या बल कम होती गई और हम लोग भी उस तरह से नहीं बोले कि आप लोग ज़्यादा संख्या बल में भी आए। हाँ, ये ज़रूर था कि आप लोग आए ज़रूर, लेकिन कल यानी 27 तारीख को ये संख्या बल विशाल संख्या बल में बदलना होगा, क्योंकि ये अंतिम और निर्णायक मोड़ है और कल जो होना होगा ये हो ही जाएगा लगभग में। क्योंकि हमारे डेलीगेशन की जो टीम गई थी उनको भी यही बात बोला गया कि आप लोग जितने भी हैं अभी कुछ निर्णय नहीं लिया जा सकता है और कुछ भी निर्णय आप लोगों के पक्ष में अभी नहीं हो पाया है, तो हम लोग जो भी निर्णय लेंगे वो सत्ताईस को लेंगे, अच्छा मतलब छब्बीस जनवरी के बाद। तो अब सत्ताईस तारीख को निर्णय हम लोगों का लिया जा सकता है, क्योंकि निर्णय तो तभी लिया जा सकता है जब हमारी संख्या बल रहेगी। अगर हम 10, 20, 25, 50 में बैठेंगे तो वो तो वही समझे ना, समझेंगे ना कि अब इनका आंदोलन कमजोर पड़ चुका है, अब हमें क्या मतलब है, चलो भाई ठीक है, इसको ऐसे ही बाला फुसला कर टरका दो। लेकिन अगर हमारी संख्या बल हजारों में होगी, 18 तारीख वाला जोश जुनून के साथ होगी, तो ये मैं एकदम 100% दावा के साथ कह, कह, कहता हूँ कि सरकार हमारी मांगों पर झुकने के लिए तैयार जरूर होगी।
तो आप लोग जो भी व्यक्ति हैं, कुछ भी मत सोचे, जो भी व्यक्ति हैं, सभी व्यक्ति से बस एक नम्र निवेदन है कि 27 जनवरी यानी कल के दिन 27 जनवरी यानी कल के दिन एक विशाल जनसंख्या के साथ पटना के गर्दनी बाग पहुँचने का कष्ट करें। और वो संख्या बल इस तरह का संख्या बल होना चाहिए जिससे कि सरकार को लगे नहीं इसमें दम है और हमें इस पर अब निर्णय लेना ही होगा। तो आप लोग पहुँचने का कष्ट करें, कोई भी कुछ मत सोचें, कोई भी बेमनस्यता, कोई भी कुछ मत सोचें, बस एक ही बात दिमाग में रखें कि हमको पटना जाना है, हमको पटना जाना है। साथियों, ये समय संघर्ष का है और इस संघर्ष में अगर हम कुछ दिन टिक जाते हैं तो ये तय है कि हम फिर साठ वर्ष के लिए हमारा ज़िंदगी जो है सो सुखमय होगा और हम एक अच्छे शिक्षक, जो हमारा संकल्प रहा शुरुआत के दौर से ही कि हम एक अच्छे शिक्षक बने, एक राष्ट्र निर्माता बने, वो संकल्प हम पूर्ण कर पाएँगे। तो उसके लिए हम 27 जनवरी यानी कल के दिन राजेंद्र सिंह जी के अध्यक्षता में विशाल जनसमूह को हम लोग आमंत्रण करते हैं और सभी लोग पहुंचे। जितने भी साथी हैं सभी एक दूसरे साथी को मोटिवेट करें और आने का कष्ट करें। जो भी सब व्यक्ति दूर के जिला का हो उनको तो मैं बोलूँगा कि कल ही आप, आज ही आप लोग 26 तारीख को शाम तक आप लोग गाड़ी पकड़ लें और सत्ताईस को सुबह तक किसी भी हाल में आप लोग पहुंच जाएं, क्योंकि 10 बजे से हमारे मतलब गर्दनी बाग गरजना चाहिए हमारी संख्या बल से, ठीक है, ताकि सर विभाग जो है सो तत्परता के साथ निर्णय ले सके, तुरंत उस पर जो है सो मीटिंग बुलाए और मीटिंग बुलाकर उस पर तुरंत काम करना शुरू हो जाए। और 27 को देखिए क्या क्या है, हमारा संख्या बल तो हमारा कमी नहीं है। पूरे बिहार में चौरानवे हजार शिक्षक की जब वैकेंसी निकली तो अभ्यर्थियों हजारों की हजार लाखों संख्या में अभ्यर्थियों ने आवेदन किया। लेकिन आज ऐसा परिस्थिति उत्पन्न हो जाता है कि गर्दनी बाग में जब संख्या बल को बुलाते हैं तो हजार दो हजार से ज्यादा लोग पहुंचते नहीं हैं। लेकिन वही दो हजार से ढाई हजार या तीन हजार या पांच हजार जो भी संख्या बल है वो अगर एकजुटता के साथ फिर से हम लोग गर्दनी बाग पहुंचते हैं तो ये तय हो जाएगा कि हम लोगों का काम एकदम मतलब होना एकदम तय है। तो इसके लिए आपको कल आना ही पड़ेगा किसी भी हाल में। महिला साथी, आप लोगों से भी विशेष निवेदन है कि आप लोग प्लीज प्लीज एक बार आइए, एक बार आइए। हम ये आप लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं, एक बार बस आइए आप लोग कल के दिन। अगर कल आ जाइएगा तो हम लोग सफल हो जाएंगे पक्का से, हमको यह विश्वास है। क्योंकि कोई भी व्यक्ति आपको तभी पूछता है जब आप यूनाइट रहोगे, कोई भी व्यक्ति आपको तभी सम्मान करता है जब आप एक रहोगे। और नेता प्रतिपक्ष भी तभी आए हैं जब हम लोग की संख्या हजारों में गर्दनी बाग में डटे हुए थे। आप मामूली बात समझते हैं कि एक नेता प्रतिपक्ष जो छिहत्तर एमएलए एमएलए के मालिक हैं, वो व्यक्ति हमारे साथ इको पार्क से लेकर गर्दनी बाग पांच किलोमीटर पैदल मार्च किए।
ये कोई मामूली बात नहीं हुई, ये हमारे यूनिटी का परिचय है, ये हमारा संख्या बल का परिचय है कि हर व्यक्ति आने के लिए तैयार हैं। भले हम अब उसको पॉलिटिकल मुद्दा ना बनाकर हम लोग किसी राजनीतिक पार्टी को मंच अपना नहीं देने के लिए तैयार हैं, बट ये तय है कि हमारा संख्या बल रहेगा तो सत्ता पक्ष भी हमारे साथ आएँगे और विपक्ष भी हमारे साथ आएँगे। तो इसलिए आप लोगों से निवेदन है ये कि आप इस चीज़ को सीरियसली वे में लीजिए, इसे मामूली नहीं समझिए, इसे पूर्ण सीरियस वे में लीजिए और इस पर काम करना शुरू कर दीजिए अभी से ही। हर व्यक्ति, हर जिला अध्यक्ष से निवेदन है कि एक एक व्यक्ति को आप फ़ोन कीजिए। हर अभ्यर्थी से निवेदन है कि जो अभ्यर्थी टीईटी पास आपके नज़र में है, जो इसमें अप्लायर हैं, उनको आप फ़ोन कीजिए कि भाई किसी भी हाल में चलना ही है कल के दिन, क्योंकि कल हम लोगों का निर्णायक मोड़ है और कल हम लोगों पर बहुत बड़ा मीटिंग भी होने वाला है। तो कल आप लोग पहुंचिए, नहीं पहुंचिएगा तो इसके जो है सो इस इसका जिम्मेवारी आपकी होगी। हम लोग बहुत मेहनत किए हैं और कर रहे हैं इसको लेकर। हमारा जो सफल संघर्ष है वो हम संघर्ष कर रहे हैं और हम डटे हुए हैं पटना में। और हमारे बहुत ऐसे महत्वपूर्ण साथी हैं और हमारे बहुत संघर्ष और प्रयास, संघर्षरत और प्रयासरत साथी हैं जो पटना में डटे हुए हैं इतने ठंड में भी, तन मन धन के साथ डटे हुए हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि ये मेरा जो है सो अंतिम चांस है। अब मेरे पास सारे रास्ते बंद हो चुके हैं। अगर इस मोड़ पर हम लोग आके अगर यहाँ से कुछ हासिल करके नहीं जाएँगे तो आप समझ लीजिए कि आपको कुछ नहीं मिलने वाला है, बहाली खत्म हो जाएगी। बात समझ रहे हैं? तो अब हमको लेकर ही कहाँ कुछ जाना है। पता है कल हम लोग घर भी जाएँगे तो इतना हाईलाइटेड हो गया है मुद्दा कि घर भी जाएँगे तो बोलेंगे क्या लेकर आए हैं आप लोग। तो अभी तक तो हम लोग कह देते हैं कि नहीं हम लोग का धरना चल रहा है, हम लोग का जो है सो निर्णायक, हम लोग का कुछ ना कुछ फैसला जरूर निकलेगा। लेकिन अगर ये धरना कल के सत्ताईस तारीख को अगर हम लोग सफल नहीं हो पाते हैं तो फिर तो जवाब देने के लिए भी हमारे पास कुछ नहीं बचेगा ना। हम लोग तो फिर घुट कर घुट घुट के मर जाएँगे। तो ऐसी परिस्थिति में आप सभी लोग पटना के गर्दनी बाग पहुंचिए। कल निर्णायक मोड़ है, कल आर या पार कर देना है। जो भी निर्णय होगा हम लोग कल निर्णय एकदम हंड्रेड परसेंट ले लेंगे और पूर्ण रूप से हमको विश्वास है कि 18 से ज़्यादा संख्या बल के साथ आप लोग पहुंचिएगा पटना गर्दनी बाग और इस जन आंदोलन को सफल बनाइएगा। मैं फिर से आह्वान करता हूं उन सभी अभ्यर्थियों को, जो अभ्यर्थी अभी तक नहीं आए हैं वो अभ्यर्थी भी पूर्ण रूप से एकदम मजबूत होकर आइए। और उन अभ्यर्थी से को भी मैं आह्वान करता हूं जो अभ्यर्थी आ चुके थे और अभी घर चले गए हैं वो तो एकदम आइए ही, हंड्रेड परसेंट आइए, क्योंकि आप आइएगा तो पता ही है कि क्या परिस्थिति उत्पन्न हुई थी, सरकार कितना भयभीत हुई थी, ये आप लोग आंख से देख चुके हैं। इसलिए सभी लोग से निवेदन है कि आइए और आकर पूर्ण रूप से इसे सफल बनाइए। आप रहिएगा तो और मजबूती से हम लोग काम करेंगे। इसको सफल बनाने में जो भी जितना भी ताकत झोंकनी होगी वो ता, सारी ताकत को झोंक देंगे और इसको सफल बनाएँगे। और हर व्यक्ति हमारे साथ है, सत्ता पक्ष भी साथ है, विपक्ष भी हमारे साथ हैं और ज़रूर हमारा काम होगा। लेकिन आप लोग आइए, एकदम आइए, हंड्रेड परसेंट आइए। अमृता जी एकदम आइए, आइएगा तो एकदम तय है कि बहाली हम लोग यहाँ से पूर्ण करवा के जाएँगे। कोई नहीं रोक सकता है इस बहाली को। सरकार, आप एक लेटर जारी हुआ है था सरकार का, कल आप लोग देखे होंगे, जो कि सभी नियोजित शिक्षक जो जिसका जो फर्जी थे उनका फोल्डर उस पर अपलोड किया जा रहा है। तो तो कुछ प्रोसेस, कुछ सकारात्मकता मेरे तरफ भी उस ओर इशारा कर रही है। विभाग पूर्ण रूप से उस पर जो है सो वर्क करना कर रही है कि किस तरह से इन लोगों को नियोजन करवाया जाए ताकि लोग भी, इन लोगों का भी धरना संपन्न हो चुकी इनकी एकता बहुत बनी हुई है। तो इसलिए सभी लोग आइए, सभी लोग आइए, एकदम हंड्रेड परसेंट आइए। हमें विश्वास है नंद जी कि बहुत लोग आने वाले हैं, लेकिन मैं जब तक आएँगे नहीं तब तक कैसे कॉन्फिडेंशियल हो पाएँगे। तो इसलिए कल का परमिशन मिल चुका है और एकदम शांतिपूर्ण करना है, कोई भी उग्र नहीं होना है, एकदम शांतिपूर्ण। मतलब ऐसा शांतिपूर्ण हो चाहे होना चाहिए कि सरकार को ये चीज़ महसूस हो जाए कि कितने ये लोग, मतलब समझिए कि कितने पॉलिटिकल रूप से हो, कितने लॉयलिटी रूप से आप लोग कितने शांतिपूर्वक ये लोग आंदोलन कर रहे हैं और इतना होने के बावजूद भी अभी तक डटे हुए हैं। अब इन लोगों पर निर्णय लेना होगा, इस चीज को लेकर हमको मजबूर कर देना है गवर्नमेंट को। तो इसलिए और सभी जिला अध्यक्ष से मैं निवेदन करता हूं कि एक एक अभ्यर्थी को आप फोन करें, एक एक अभ्यर्थी को आप फोन करें, बिल्कुल फोन करें कि आप लोग आइए। एक एक अभ्यर्थी को फोन करें कि आपको आना ही है। और कोई ये मत, इस चीज में मत बांटिए कि दस दस को ले जाएंगे, पंद्रह आज ले जाएंगे तो पंद्रह कल। अब ये वाला परिस्थिति नहीं उत्पन्न होने वाला है। जो होगा सत्ताईस से अट्ठाईस तक हम लोग निर्णय कर देंगे हंड्रेड परसेंट। ये नहीं करना है कि दस को आज ले जाएंगे, कल दस को ले जाएंगे, परसों पंद्रह, ये काम नहीं करना है। सत्ताईस से अट्ठाईस तक जो भी निर्णय होगा हम लोग उसको संपन्न कर देंगे, ये तय है, यस या नो में, ये एकदम निश्चित है। तो इसलिए आप लोग आइए और हंड्रेड परसेंट आइए। हाँ पीयूष जी, कल गर्दनी बाग गरजा देना है, हंड्रेड परसेंट गरजा देना है। तो ये संख्या बल से ही गरजेगा, ऐसे नहीं हो सकता है। तो हर व्यक्ति फोन करिए और फोन करके हर व्यक्ति को मोटिवेट कीजिए, सभी को आने के लिए कहिए। कल का जो है सो हम लोग का निर्णायक मोड होने वाला है और कल एक सोच रहे हैं, कुछ प्लानिंग कर रहे हैं ट्विटर पर भी करने का, उस पर उसका भी जानकारी दिया जाएगा आप लोगों को। तो आप लोग सभी लोग मजबूती से काम करें और मजबूती से हर व्यक्ति को फ़ोन करें। महिला साथी से विशेष निवेदन है कि आप लोग भी आएँ, आप लोग रहती हैं तो हम लोग बहुत मजबूती से काम करते हैं और और मजबूती बढ़ाने के लिए और महिला साथी को जोड़ने का कष्ट करें। सभी लोग आएँ, सभी मजबूत स्तंभ बन के खड़ा हो जाएं ताकि हमारा ये आंदोलन सफल हो पाए और हम इस आंदोलन को एक जन आंदोलन में बदल देंगे ताकि हमारा मुद्दा फिर से एक बार राष्ट्रीय बने और सरकार जो है सो हमारा मांग मानने के लिए तैयार हो। नहीं नहीं, मनीष जी मनीष जी शांतिपूर्ण ही होगा। जो करना था हम लोग कर चुके हैं और जो भी हम लोग को करना था वो हम लोग कर चुके हैं और हम लोग करके अपना मुद्दा को हाईलाइटेड कर दिए हैं। बस अब एक ही काम होता है। देखिए क्या है ना मनीष जी, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 2018 में जो हम लोग आंदोलन किए थे 2018 या 19 में था 18 में ही शायद था 10 जून को 10 जून का जो आंदोलन हुआ था तो हमको याद है उसमें क्या था ना कि लगातार मतलब अनिश्चितकालीन परमिशन मिल रहा, मिलता था। अभी तो अनिश्चितकालीन परमिशन नहीं मिलता है, अभी तो मान लीजिए कि by day by day day by day permission मिल रहा है, लेकिन पहले क्या था ना, अनिश्चितकालीन परमिशन मिलती थी। तो पहले अनिश्चितकालीन परमिशन के जो मिलती थी तो उस समय में क्या हुआ था ना कि आंदोलन ऐसे ही हुआ, लाठीचार्ज हुआ। लाठीचार्ज के बाद जो है सो सभी लोग धरना स्थल पर बैठे ही रहेंगे, रह गए, क्योंकि हमें अनिश्चितकालीन परमिशन मिली थी। और बैठने के बाद संख्या बल के साथ बैठे थे, मुंडन करवाएँ, भिक्षाटन किए, जो भी प्रक्रिया होता है वो किए, अंतन भूख हड़ताल पर बैठे और सरकार मजबूर हो गई और मजबूर होकर सरकार जो है सो हमारा मांग मानने के लिए तैयार हुई और प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से आर के महाजन साहब चौरानवे हजार शिक्षकों की बहाली किए। तो इसलिए जो काम, देखिए क्या है ना कि जो काम आप अहिंसात्मक रूप से कर सकते हैं वो हिंसात्मक आपको अपना कर नहीं कर सकते हैं। हर काम का एक समाधान होता है, बात होता है, बातचीत होता है, वो बातचीत हम लोग का जारी है और वो बातचीत होता ही रहेगा। और हमें काम से मतलब है, हमको उग्र होने के क्या से क्या मतलब है, काम कैसे होगा वो संख्या बल से होता है काम, ठीक है ना। हल्ला करने से कुछ नहीं हो सकता है, वो संख्या बल एक ऐसा चीज है जिस पर आप, जिससे आप काम करवा सकते हैं। तो इसलिए सभी, हाँ सर, सत्ताईस को परमिशन मिल चुका है, सत्ताईस को परमिशन मिल चुका है, सत्ताईस को सभी लोग आइए और खूब ढेर सारी संख्या के साथ आइए, ठीक है, ताकि हमारा मांग मान। सभी लोगों से बस एक निवेदन है कि आर्थिक सहयोग भी करने का कष्ट करें। जो व्यक्ति अभी तक आर्थिक सहयोग नहीं किए वो please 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 Munni Shukla madam, पूरा बिहार में इस आंदोलन का एक ही अकाउंट है, किसी भी अकाउंट में दिमाग नहीं लगाएं, बस एक ही अकाउंट जारी किया गया है मुन्नी शुक्ला मैडम के नाम से। उनके अकाउंट पर सभी लोग आर्थिक सहयोग करने का कष्ट करें, क्योंकि बहुत से खर्चे आते हैं, बहुत से आर्थ मतलब आपको पता ही होना चाहिए, सभी का रहने का के लिए कम्युनिटी हॉल, खाने का अलग व्यवस्था है, कंबल तकिया सब कुछ व्यवस्था किया जा रहा है। तो आप लोग आर्थिक सहयोग ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में करने का कोशिश कीजिए।